वैव वीज़ वेल्कम तो आर चैनल और आज हम आजए हम लेक्टे आए हजरत मुसा और मौत का फरिष्टा का रेक्शिन यह हार टचिंग बयान बाइ डॉक्टर सुलेमान मिजबा का है इनका हमने आज तक अभी नहीं सुना है यह कुछ पता नहीं है तो यह पूरा टॉपिक भी एंड जो बताने वाले हमें कुछ इसका आइडिया नहीं है यह हमारे एक दब नुग होने वाला है एक हार टॉचिंग बात की जाती है यह मुझे तो यह देखना है इनके बात होते हैंने नॉर्मल में बात होते हैं यहार Murasfagel मुझे हमने हंने मुझे थे माट के दनी हम नहीं आशनुते हैं वाले हम प्रुच्छ takiej मॉत करह सकती है अगर हम अगनी बात करें तो हमें डॉक्तर सुलीमान , मिस भी कि नहीं नहीं लेख रही है तो आप पहले बारे हम इनके लिखेगें और लाइक कैसा है मुहमद अली मिरजा आप एक विजा देख लिए लाइक लिए लोगत करें तो वह एक लिए बनादे हैं ऩज वी इका समय दोयर की स्वूक पर किया है थी मेर जा नानी डाद़ कोरी और daddo मेरे ऍाणा को मेरी अम्ही कोरी को मेरी अभू कखी अर मुझे भी खने को तयार कड़ी है यह जॉतानी जमीन का कुंसा तुकड़ा वे इस जॉताना है मेरा मुनतजिर है रोज मुझे याद करता है अदीश का मफ़ूम है ना कब रोज बंदे को पुकारती बंदे तू मुझे भूल गया मैं तो तुझे नहीं भूल लिया अदीश में तदा थोड़ी मुक्तलिफ हाई है रोज कबर पुकार के कहती बंदे तू भूल गया मैं तो नहीं भूल ली तू ने कोटी से जी लगा लिया तू ने ये समझ लिया कि मैंने इस मकान में सद़ ही रहना है तू मुझे भूल गया तू ने इस ड्राइंग रूम से इस के सोफों से इस बैड से इस महले से इस घली से इस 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 बेवफा दुनिया से तूने जी लगाया है तू मुझे भूला बैठा लेकिन बंदे याद रख तू मुझे भूला है मैं तुझे कोई नहीं भूल ली जाए रोध याद करती है अधरत बंदे को मैं लोगों को चेरे देख रहा होता हूँ अधरत के लोग मुझे किस अंदाज से देख रहे होती है और मैं यह नमा नमा मुकांट बढ़ा है मोल भी केड़ी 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 काल ला है कि बैग आगया था नहीं भाई यह कोई नहीं सोचे कि मौत का तथक्रा करने से मौत जल और कर रख रहे हैं यह वो लिखा ना हदरत सुलिमान अला नभी यह ना लहीं सलातों सलाम के दरबार में आपका एक हवारी बैठा था तो अर्थ करता है आया अल्ला के नभी लाह सलाम यह बंदा मुझे बड़े जीबों गरीब तरीके से देख रहा है मुझे से खौफ आ आप हवा से कहें कि मुझे उठा के ना इससे कहीं दूर ले जाए आपने हवा को हुक्म दिया हवा ने उठाया उस शक्स को कहीं दूर ले गया जब वो शक्स वाँ पहुंचा तो जो देख रहा था ना दरबार में वो पहले ही वह पहुंचा हुँआ उसने कहा मैं तू से भी बारा था मैं वह वह पहुंचा नहीं है यह निजाम रभी है यह आप कही है मेरे अख्तियार में नहीं है आपकतन ना सोचेंगे अगर मैं मौत का तथक्रा करूंगा तो जल्दी आ जाए यह अपने वक्त पे आएगी इसे भागना नहीं है इसकी तैयारी करनी है इसे भ विसाला नभी जना अलही सलाम इसराइल अलही सलाम है बड़ा मारूफ वाकिया है आपने थपड़ मारा आँक बेह निकली हदरत इसराइल अलह पाग आँक वापस लग गई है मुस्लिम शरीफ की रिवायत का मफूम है अलह पाग ने फरमाया इस तरह करो जन्नत से बहल ले लेकिया आदरे खिदमत ओए आके अर्ज की अलला फरमा रहे है कि मेरे कलीम से को कि इसकी पुष्ट पी अपना हाथ रखे आपने फरमाया फिर लगए जितने बाला आएंगे ना उतनी आपकी उमर बढ़ा दी जाएगी तो आपने फरमाया फिर अर्ज की ती मैं फिर आओं कि इसनी खूले। करनें हो फिर दो कर दो कने रहनते हैं City भड़ीया गार के दो करनें वें जब तो ऑनी आनी वाली हो तो तुम जाओ गई जै कितना भी बड़ी travel क्यों ङुद्Musik साद्मा लॉग फूव घ्यात्य बड़ी देखने पर यह एव 너श् gel WORD तो फिर वह नहीं हो सकता कि तुम उसे बच पाऊगा या ऐसे निकल पाऊगे तो मुझे बहुत अच्छा इनका मेसेज लगा जिस तरीके से उने पूरा को पूरा को डिलिवर किया यह बताया कि आपको उसके लिए रेडी रहना चाहिए बजाए इसके आप दूर भागते रहोगे तो इसके बजाए आप उसको कर लेगी इसके बजाए आप उसको फेस करोगे और इमन जो लास्ट का वाकिया था भी बहुत ज़्यादा हाथ तो बहुत ज़्यादा अच्छी मुझे यह लगा कि जैसे मुने बोला कि मॉल्ट कभी आपको बताकर नहीं आए और आपको हमेशा प्रिपेर रहना चाहिए और मुझे रखता है कि हाँ आपको यह होना चाहिए कि आपके दिमाद में कुछ लोग गई जो मॉल्ट से डरते रहते हो आपको यही नहीं और कोशिश करने चाहिए इतनी हो कि हम हम डाउन तो रहते हैं कि हाँ ठीक हम यह है अगर ना भी हमारी मुझे पूरी हो ना उससे पहले हम मौत आई तो ऐसा होना चाहिए कि ठीक है कुछ नहीं होता आगी तो आगी वाला सी और हम जितना होसे कि अच्छा रहना चाहिए कि यार ना अगर वही बात है कि आप अगर जैसे आप ना मतलब उसमें हुआ था महा भारत में उन्होंने बोला था भी बगारे निकि आप कब तक तक धर्टी में हम कब सब्सक्राइब रहे तो अब तक आपके जब अच्छे काम है जब तक आप वह याद रखेगे लोग कि आपने सेट्चर तो सब सही है तो सीरिसली मुझे भी विडियो बहुत अची रही है वही काफी अच्छा मैसेश था इन दी एंड तो वाकि आप लोग को एवीडियो कैसे लगी आप एक पर कमेशन दूरूर बताएगा इसे लाइक करते जाए कमेंट करते जाए शेयर करते जाए और बाइ